हेलो एवरीवन, तो क्या आप फिजिक्स के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं? तो आज हम एक स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स की एक शॉर्ट ट्रिक सीखेंगे, जिस ट्रिक से कुछ सेकंड में ही क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। तो पहले हम वो ट्रिक देख लेते हैं क्या है। अगर आपको एग्ज़ाम में पूछा जाए कि डेंसिटी ऑफ स्टेट्स एनर्जी के साथ कैसे वेरी कर रहे हैं, डेंसिटी ऑफ स्टेट्स एनर्जी के साथ कैसे वेरी कर रहे हैं, तो उसका फॉर्मूला देखते हैं, उसकी ट्रिक क्या है। ये हमारे पास d by S minus one के साथ वेरी करता है। Density of states is directly proportional to energy की power d by S minus one. और यहाँ पे d क्या है, d हमारे पास डायमेंशंस हैं। अगर d की वैल्यू वन है मीन्स आप वन डी की बात कर रहे हो, टू डी में d की वैल्यू टू हो जाएगी। अगर आप थ्री डी में हो तो d की वैल्यू थ्री हो जाएगी। और यहाँ पे s क्या है, s हमारे पास एक कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू टू होती है नॉन रिलेटिविस्टिक केस के लिए, नॉन रिलेटिविस्टिक केस के लिए, और s की वैल्यू वन होती है रिलेटिविस्टिक केस के लिए। रिलेटिविस्टिक केस मीन्स जैसे आप फोटोन की बात करते हो, अगर आपको क्वेश्चन में नहीं मेंशन कि वो रिलेटिविस्टिक है कि नॉन रिलेटिविस्टिक है, कौन सी डायमेंशन की बात कर रहे हो, तो आपने थ्री डी में मानना है और नॉन रिलेटिविस्टिक केस मान के चलना है, ठीक है। तो कहीं भी आपको अगर पूछा जाए कि डेंसिटी ऑफ स्टेट्स कैसे एनर्जी के साथ वेरी करता है, तो आप इस फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हो। कुछ सेकंड लगते हैं और क्वेश्चंस के आंसर आ जाते हैं। तो अगर आपने ऐसी छोटी-छोटी ट्रिक्स सीखनी है C S I R NET, GATE, JEST या फिर को-, कोई और भी फिजिक्स का कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, तो सबसे पहले Bansal Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.